देखिए, इस वीडियो में मैं आपको ये ब्यूटीफुल neck design बना के दिखाने वाली हूँ। तो इसके लिए सबसे पहले हम अपने नेक के मेज़रमेंट को देख लेते हैं। तो जो भी आप अपने नेक की ब्रॉडनेस रखते हैं, चौड़ाई रखते हैं, उसमें आपको एक इंच प्लस करके तब मार्जिन लेना है। ठीक इसी तरह से लंबाई में भी जो भी आपकी नेक की लेंथ होती है उसमें वन इंच प्लस करके तब आपको मार्जिन रख के राउंड शेप देनी है नेक को, इस तरह से। इसमें ध्यान देने वाली बात यह है कि अगर आप अपने फ्रंट नेक को थोड़ा डीप पहनते हो, जैसे कि आठ इंच या साढ़े आठ इंच, तो इस केस में आपको वन इंच मार्जिन एक्स्ट्रा नहीं लेना है, क्योंकि उससे आपका नेक और ज़्यादा डीप हो जाएगा और आपका जो सूट है वो ख़राब हो सकता है। तो इसके लिए आपको इसकी जो लेंथ है वो ज़्यादा से ज़्यादा आपको साढ़े आठ इंच रखनी है, बस, इससे ज़्यादा नहीं लेनी है आपको। इसके बाद आपको ये नेक कट करके और कपड़े पे पेस्ट कर देना है इस तरह से। और उसके बाद जैसे आप नॉर्मल कुर्ती पे नेक बनाते हो, सेम इसी इसी तरह से इसे कुर्ती के फ्रंट हिस्से पर बना लेना है। इस नेक को आप अपने कुर्ती के बैक में भी बना सकते हैं या फिर ब्लाउज़ पर या किसी और ड्रेस पे भी बना सकते हैं। इसके बाद हमने एक कपड़े का पीस लेना है। इसकी लंबाई और चौड़ाई दोनों मैंने तीन तीन इंच रखी है। इसी तरह से मैंने बाकी बहुत सारे पीस कट कर लिए हैं। उसके बाद हमने इस पीस को इस तरह से तिरछा फोल्ड करना है, सेम इसी तरह से दोबारा फिर से फोल्ड करना है। तो ये ट्रायंगल शेप में इस तरह से बन के तैयार हो जाएगा। उसके बाद हमने यहाँ से इस पर सिलाई लगा देनी है। सिलाई लगा देंगे तो ये खुलेगा नहीं, अब इसी शेप में रहेगा इस तरह से। इसके बाद हमने ये एक चौड़े वाली डोरी बनाई है, मोटे वाली डोरी, और इसका हमने लूप बनाना है। जिस तरह से आप डोरी बनाते हो इस तरह से बनाकर कपड़े का इसका हमें लूप बनाना है इस तरह से, ठीक है। इसको हमने इस ट्रायंगल पे अटैच करना है। किस तरह से अटैच करना है आइए दिखाती हूँ। तो सबसे पहले आपको मशीन के साथ इस ट्रायंगल को इस तरह से रखना है और इसके किनारे पे सिलाई नहीं लगानी है, थोड़ी सी अंदर की साइड सिलाई लगानी है। और उसके बाद आपको इसके ट्रायंगल के बिल्कुल ऊपर कोने पे इस तरह से लूप को लगा देना है। लूप का बाहर की साइड सिर्फ आधा इंच छोड़ना है, आधे इंच से भी कम, इतना छोड़ना है कि इसमें डोरी आ जाए, ठीक है। इतना लूप हमने बाहर की साइड छोड़ना है। उसके बाद हम इसे सिलाई लगाकर जोड़ देंगे इस तरह से। इस तरह से ये हमारा तैयार हो जाएगा। आप देख सकते हैं इस तरह से हमने ट्रायंगल के साथ लूप को जोड़ लिया है। ये पीछे वाला हिस्सा है और ये आगे वाला हिस्सा है, ठीक है। इस तरह से सिलाई लगा देनी है इस पे। और इसी तरह से मैंने सारे पीसेस को तैयार कर लिया है।
आप देख सकते हैं बिल्कुल सफाई के साथ बनाए हैं मैंने ये सारे पीस इस तरह से तैयार कर लेने हैं। उसके बाद हमने इनको नेक के साथ अटैच करना है। तो कुर्ती का नेक जो हमने बनाया था उसको हमने सीधा रखना है इस तरह से, और इसके नीचे हमने ये जो पैटर्न अभी बनाए थे इनको रखना है इस तरह से। ऊपर से थोड़ा सा छोड़ते हुए तब हमने स्टार्ट करना है, क्योंकि ऊपर हमारा सिलाई में भी कपड़ा जाएगा जब हम शोल्डर जॉइंट करेंगे कुर्ती के तब। ठीक है, तो आप देख सकते हैं वीडियो में इस तरह से आपको इन पैटर्न्स को रखना है अच्छे से, बिल्कुल बराबर रखना है। ये नहीं है कोई आप छोटा लगा दोगे कोई कुर्ती के अंदर ज़्यादा दबा दोगे या फिर कोई कुर्ती के अंदर कम दबाओगे, बिल्कुल बराबर गैप पे आपको बिल्कुल अच्छे से राउंड में इस तरह से सेट करते जाना है और इस पर हम सिलाई लगा देंगे। ये सिलाई हम बिल्कुल किनारे पे से लगा रहे हैं कुर्ती के ऊपर। अब हम एक पीस और लेंगे और इसे भी हम थोड़ी सी गोलाई में रखेंगे, क्योंकि यहाँ आने के बाद हमारी जो नेक में गोलाई आ गई है तो इसे हम थोड़ा सा तिरछा करके रखेंगे इस तरह से, इस तरह से रखेंगे और इस पर हम सिलाई लगा देंगे। आप देख सकते हैं मैंने इतने पैटर्न लगा लिए हैं और सेम इसी तरह से हम बाकी के पैटर्न्स को भी अपने नेक पे जॉइंट कर देंगे। इस तरह से इसका लुक आया है बनके, आप देख सकते हैं इस तरह से बिल्कुल सफाई के साथ ये बना है। और बैक में ये कुछ इस तरह से बन के आया है और ये फ्रंट हिस्सा है कुर्ती का। तो इसके बाद हमने ये डोरी बना ली है और डोरी का जो एक किनारा है, एक सिरा है, उस पर हमने इस तरह से सुई में धागा डालकर और उसे जॉइंट कर लिया इस तरह से। अब हमने क्या करना है, आप इसे कह सकते हो कि ये एक छोटी सी ट्रिक है कि इन loops के अंदर डोरी को आसानी से किस तरह से डालें। ठीक है, तो इस तरह से डोरी पर धागा बांधकर सुई में डालकर और इस तरह से आप आसानी से इसको loops के अंदर से निकाल सकती है। तो एक छोटी सी ट्रिक है, इसे आप यूज़ करें और आसानी से ये डोरी जो है इन loops के अंदर डल जाएगी इस तरह से। इस तरह से सभी loops के अंदर मैं ये डोरी को डाल लेती हूँ और ये मैंने डाल ली है और ये हमारा नेक बन के तैयार है। इसका जो ऊपर का हिस्सा है एक्स्ट्रा डोरी का वो हम कट कर देंगे। कुर्ती के बराबर ही हमने ये रखना है ऊपर से बिल्कुल। अब मैं आपको बताती हूँ कि ये जो नेक बना है इसे आप बैक वाले शोल्डर के साथ कैसे अटैच करोगे। ऐसी मैंने एक वीडियो पहले भी बनाई थी तो उसमें आपने पूछा था कि इसका शोल्डर कैसे जॉइंट करें। तो उसके लिए देखिए, मान लो ये मैंने कपड़े का पीस लिया है, मान लो ये neck design है आपका बैक वाला, तो इसको हमने पीछे से बराबर रखना है, पीछे से ध्यान देना है, इस तरह से पीछे से बराबर रखना है। ये कपड़ा कम है लेकिन आपका तो कपड़ा पूरा होगा, ये मैं सिर्फ समझा रही हूँ आपको किस तरह से जॉइंट करना है। तो डोरी को आपको बिल्कुल किनारे पे रखना है इसके, और इस तरह से कुर्ती वाले कपड़े को फोल्ड कर देना है। ये देखिए इस कपड़े के अंदर, बैक वाले के अंदर डोरी को बिल्कुल किनारे पे रखना है मिलाते हुए इस तरह से, और इसके ऊपर आपने अब सिलाई लगा दी। जैसे आप नॉर्मली अटैच करते हो ठीक उसी तरह से अटैच होगा ये, जैसे आप नॉर्मली कुर्ती अटैच करते हो ठीक इसी तरह से अटैच होगा। और उसके बाद हम इसे सीधा कर देंगे तो ये कुछ इस तरह से बन के तैयार हो जाएगा। इस तरह से आप जॉइंट जॉइंट कर सकते हैं इस डोरी को, ठीक है, इस तरह से। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप प्लीज़ लाइक करें, शेयर।